आज की एक बहुत ही महत्वपूर्ण प्रेस वारता में सभी मीडिया बंधुओं का मैं स्वागत करती हूँ, अभिनंदन करती हूँ और इस्तक्बाल करती हूँ और अपनी बात ये कहकर शुरू करना चाहती हूँ, कि हर आदमी में होते हैं 10-20 आदमी, जिसको भी देखना, कई बार देखना ये लोकसभा चुनाव इस दृष्टी से बहुत ही विलक्षन रहा है, कि मोदी जी के साथ साथ, भाजपा और RSS की विशाख्त विचारधारा से जुड़े, कई और व्यवसायों में काम करने वाले लोग, कई पत्रकार भी उसमें बेनकाब हुए हैं मुझे लगता है कि आज की प्रैसवारता इसलिए भी महत्वपूर्ण है, क्यूंकि एक पत्रकार की बेटी होने के नाते, बचपन से मैं ये सुनती आई हूँ, कि खेंचो न कमानों को न तलवार निकालो, गर्तोप मुखातेब हो तो अखबार निकालो तो चौथे स्तंब, जो लोकतंतर का चौथा स्तंब है, उसकी निश्पक्षता और निर्भीकता पूरे लोकतंतर के लिए कितनी महत्वपूर्ण है, ये बचपन से मुझे सिखाया गया, मैंने कई बार टीवी के रिबेट में भी ये कहा, कि एक पत्रकार की कलम अगर जुक बहुत ही सभ्य, मर्यादित, संयमित, दिखने वाले वरिष्ट पत्रकार, पत्रकारिता को कितने निचले स्तर तक ले जा सकते हैं, ये कल से वाइरल हो रहे एक वीडियो ने दिखा दिया है, मैं तो रजट शर्मा जी से सीधे सीधे आज पूछना चाहती हूँ, कि जो अपशब्द रजट शर्मा जी ने कहे हैं, वो क्या उनकी आदत है, उनकी फितरत है, कॉंग्रेस और विपक्ष से उनकी नफरत है, या मोदी जी का चरण वंदन है, और मुझे लगता है, कि कल से भारत के सोशल मीडिया प्लाटफॉर्म्स पर लाखों लोग, जो अपनी राय, अपनी प्रतिक्रिया, एक अभध्र टिपनी के ऊपर दे रहे हैं, उन सब के सामने, सार्वजनिक रूप से, एक सपश्टिकरन या बयान जरूर आना चाहिए था मैं थोड़ी सी क्रोनोलोजी बताना चाहती हूँ कि असल में हुआ क्या, पहले हम लोग सोच रहे थे कि वो दोनों वीडियो यहाँ पर दिखाएं, पर वो आपको मेरी टाइम लाइन पर जरूर मिलेंगे, यह वाक्या है चार जून का जिस दिन नतीजे लोग सभा के सामने आ रहे थे, और मैं यहीं AICC के प्रांगण में बैठ कर इंडिया टीवी पर बहस कर रही थी, अब होता ऐसा है कि अगर एंकर और प्रवक्ता साथ में बोल रहे हूं, कॉंग्रेस की बढ़ती हुई टैली को देखकर गर्म जोशी का महौल हो, शोर शराबा हो, और एक Tomum works, उरक ही टीवी स्क्रीन आ, हो तो अक्सर भुद भुदाकर या धीरे से कोई बात कही जाती है, तो वह सुनाई नहीं देपाती हा, उस दिन मैं नहीं सुन पाई, मेरे सामने टीवी स्क्रीन भी नहीं थी, फिर ये वीडियो अचानक से वाइरल होना शुरू हुआ, क कहती हो पहले तो यकीन नहीं हुआ कि रजद शर्मा जैसे व्यक्ति सार्वजनिक तौर पर एक लाइव डिबेट में इतनी भद्धी गाली का प्रयोग कर सकते हैं और चुकि जो वीडियो हमें भेजा गया उसमें नीचे वो गाली लिखी हुई भी थी तो मन नहीं माना कि ऐस हो सकता है हम इंडिया टीवी के प्लाटफॉर्म पर गए वहां से जो उन्होंने खुद फुटेज डाली थी उस फुटेज को निकाला उस फुटेज की उस क्लिप को निकाला जिसमें ये वाक्या घटित हो रहा है और वहां पर भी जिसे अंग्रेजी में एक भार मत कीजिए शायद बोधी जी की घटे हुई संख्या और कॉंग्रेस की बढ़ती हुई संख्या को देखकर जुझला इतना गए कि उन्होंने वो गाली दी और अब मैं एक नारी के तौर पर भी एक भारती महिला के तौर पर मैं ये जानना चाहती हूँ रजट शर्मा जी से कि ये बात सिर्फ एक रागिनी नायक की नहीं है मैं दस साल से इमानदारी से अपनी पार्टी का पक्ष टीवी पर रख रही हूँ आप पत्रकार होते हुए भी भाजपा का पक्ष रख रहे हैं मोधी जी के साथ जो आपका इंटर्वी हुआ वो सब ने देखा किस तरीके की बाचीत उसमें हुई सब ने देखा मेरे माबाप, मेरे बुढ़े सास ससुर, मेरे बच्चे सब वो वीडियो देख रहे थे कॉगरेस के लाखो करोडो लोहों किस देश की जग्ता वह वीडियो देख रही थी आप ने मुझे गाली दी सिर्फ इसलिए कि मैं इमानदारी से अपनी पार्टी का काब कर रही हूँ और सिर्फ गाली नहीं दी उसके बाद सुभे आपने मुझे धमकाना शुरू किया आपने कहना शुरू किया कि अगर प्रेस कॉंफरेंस किया जाएगा तो डेफरमेशन का केस करेंगे मतलब आप चोरी करें उसके बाद आप सीना जोरी करें आपको लगता है कि धमकाने से हम डर जाएंगे और ये आसु सिर्फ इसलिए नहीं है कि मेरा अपमान हुआ है ये आसु इसलिए कि आप सोचते हैं कि सत्ता का घमंड इतना है हैं कार इतना है आपको लगता है कि आप कुछ भी करेंगे और बचके निकल जाएंगे क्योंकि मोदी जी का हाथ आपके उपर है आप गाली दें उसके बाद आप कहें कि आप ही defamation का केस करेंगे और Congress Party पीछे हट जाएगी मैं याद दिलाना चाहती हूँ आपको रज़त शर्मा जी महात्मा गांधी ने इस देश में सबसे पहले अभय का पाट पढ़ाया था चमपारण में निलहे जबरदस्ती नील की खेती कराते थे गांधी जी ने कहा था कि सत्ता के घुरूर से डरो मत अत्याचार से शोशन से डरो मत कितनी भी ताकत हो सरकार के पास डरो मत और मुझे लगता है कि वही आज राहूल गांधी भी चरितार्थ कर रहे हैं जब वो ये नारा देते हैं डरो मत तो देखिए हम डरे नहीं आपकी गीदर भबकियों से नहीं डरे सबसे पहले तो मुझे लगता है कि आपको बताना चाहिए था कि अगर आपने गाली नहीं दी तो आपने कहा क्या है कौन से शब्दों का इस्तमाल किया वो आपने नहीं किया क्योंकि नसिर्फ आपका मुखोटा हटा है बलकि आपके मन में कितना मैल है, कितना जहर है, कितना गुस्सा, कितना क्रोध, कितनी घ्रणा है, वो सब आज कहीं न कहीं बाहर आया है। तो आज बिलंब हुआ, हमने सुबह बारा बजे प्रैसवारता रखी थी, उसके बाद ये क्रिमिनल कंप्लेंट हमने लॉज की है, ये आप से हम शेयर करेंगे। न ऑसेन संग बालद और वर्द इन और निर अन पॉब्लिक स्पस्छ वंशने हैं, विख बनीजिग पुक्प्रेशपनिग प्रैस्छूश्न की कितना कि बाद ट्रणा हुआ झालम सुभ्स तो न सुबह बनम्रश ट्रणाट ट्रणा किंव जे ऊंस्ट इनाथ वहार थे ड् or that a gesture or object shall be seen by such woman or intrudes upon the privacy of such woman shall be punished with the imprisonment for a term which may extend to three years and also with fine. तो आपकी धंकियों और गीदर भबकियों से आपने चुप कराने की कोशिश की, खामोश कराने की कोशिश की, हमने ये क्रिमिनल कंप्लेंट लॉच की है, और हम नसिर्फ ये उमीद रखते हैं कि इस पर प्राइमर फैसे इन्वेस्टिगेशन के बाद FIR भी दर्ज होगी, बलकि मैं आज NCW को भी आप सभी मित्रों के माध्यम से जगाना चाहती हूँ. ये सुओ मोटो कॉगनिजेंस NCW कब लेना सीखेगी? National Commission of Women को कटपुतली की तरहे नचाना मोधी सरकार कब बंद करेगी? हमने पहलवान बेटियों की पीडा देखी, उनके छाती पर लाते मारी गई, उनको अपने मेडल सड़क पर छोड़ने पड़े, हर तरह का दुर्व्यभार हुआ, तो मोधी जी से बहुत जादा अपेक्षा नहीं है, पर एक बार फेर आज गेंद उनके पाले में भी है, कि कहीं न कहीं नारी शक्ती की बात करना, नारी वंदन की बात करना, तमाम बड़े-बड़े नारे देना नारीयों से संबंधित, आज उन सभी का एक बड़ा फैसला, उनका सत्यापन करने का एक बड़ा फैसला वो ले सकते हैं, और मुझे लगता है कि आगे बढ़कर इस मसले पर बोलना चाहिए, और अंत में मैं ये बात जरूर कहना चाहती हूँ, कि हमने पिछले दस साल में देखा, विपक्ष के प्रवक्ताओं की घेराबंदी होती थी, विपक्ष के प्रवक्ताओं को कम समय दिया जाता था टेलिविजिन के डिबेट पर, विपक्ष के प्रवक्ताओं को बहुत सी बार म्यूट कर दिया जाता था भाजपा के प्रवक्ताओं को कवर फायर मिलता था एंकर की तरफ से लेकिन एक परिकल्पना में जो सबसे बड़ी अतिशोक्ती होती है न हम भी जब ये होता था तो हम बैट के कहते थे कि कुछ भी हो जाए एक दिन ऐसा नहीं आएगा कि कभी मा बहन की गाली देने की नौबत आन पड़े और मुझे लगता है कि उस भयावे परिकल्पना को चरितार्थ करने का काम उसको यथार्थ में बदलने का काम जो रजट शर्मा जी ने किया है अगर नैतिक्ता का एक अंश भी उनके मन में होता तो ये मुझे डेफिमेशन की धमकी देने के बजाए सार्वजनिक प्लाटफॉर्म पर वो बहुत सारे अंकर से और भाजपा के ट्रोलर से और गाली दिलवा रहे हैं आप ज़रा देखिएगा एक बार टाइम लाइन पे जाके भद्धी से बद्धी गाली खतरनाक से खतरनाक धमकी मुझ मुझे अपेक्षा ये थी कि वो आकर ये बात कहते बताते स्विकारते और माफी मांग लेते खतम हो जाता कि मेरे मुझ से निकल गया नहीं बोलना चाहिए था या कम से कम ये बताते नहीं कहा तो क्या कहा तो ये जो घमंड है ये जो धृष्टता है ये जो अहिंकार है ये है इसलिए हम यह लड़ाई लड़ रहे हैं और मुझे तो बड़ा अश्चर होता है विद्ध्यार्थी परिशत से संबंध रखते हैं रजट शर्मा जी मुझे लगता है इनकी शायद यह प्रशिक्षन वहीं से शुरू हो गया था और उसका वो एक अंग्रेजी में एक आजाता है और वहीं कहीं देखने को मिला है अग्षिक्षन अच्छली स्लिप्ट और अंदर के भीतर के कितनी कडवी सच्चाई है वो एक बार एक जलक में निकल कर आ गई तो NCW इस बात का संग्यान ले प्रधान मंत्री नरेंद्र मोध अगर इस देश की नारी शक्ती के प्रती लेश मात्र भी श्रद्धा रखते हैं समान रखते हैं मन में तो इस बात का संग्यान ले और रजट शर्मा जी सावगोई के साथ आकर जो दो सवाल मैंने पूछे कि आपने क्यूं कहा और अगर नहीं कहा तो क्या कहा ये धंकिया देने के बजाए ये बात आकर बताएं क्यूंकि आपकी अदालत तो बहुत लंबे समय तक करते रहे आज जनता की अदालत में वो खड़े हैं और मुझे लगता है कि ये सिर्फ रागिनी नायक का अपमान नहीं है ये पत्रकारिता पर एक बड़ा लांचन है आज पत्रकार साथ ही अगर एक जो ठोकर नहीं कहेंगे कि ये गलत है नहीं होना चाहिए तो आज एक रागिनी नायक के साथ हुआ है कल किसी और के साथ होगा किसी की भी मा बहन बेटी के साथ अब गाली गलोज की नौबत आ जाएगी लाइव डिबेट में लाइव चैनल्स पर ओन एर ग हुंगट पट की और यही बात एक बहुत ही धुख भरे मन के साथ मैं आप लोगों से साजा करना चाहती थी इस प्रेस वारता के जरिए यदि कोई भी सवाल आपके मन में है आज इसी विशय पर बोलूगी तो जरूर मैं जवाब देना चाहती हुआ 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 मैंने जैसा कि आपको बताया कि जो पहला वीडियो मुझे मिला वो भी मेरी टाइम लाइन पर है वो वीडियो मुझे लगा कि एडिटेड है क्यूंकि उसमें नीचे एक गाली लिखी हुई है उपर यह भी लिखा हुआ है कि रजशर्मा गाली दे रहे हैं पर उसके बाद इंडिया टीवी ने जो लाइव शो अपने ही प्लाटफॉर्म पर शेयर किया उसमें से वही फुटेज लेकर हमने वो सेक्शन वो पार्ट वो क्लिप आपको दिखाई है अगर वो मौफ्ट है तो इंडिया टीवी अपने ही सीनियर मोस्ट एडिटर की मौफ्ट वीडियो क किसी और प्लाटफॉर्म से नहीं ली गई उसके साथ कोई छेडखानी नहीं की गई और जो आप जांच की बात कर रहे हैं मुझे लगता है ओनस अफ प्रूफ इस वक्त पपिट्रेटर पर है अग्रेसर पर है जिसने गल्ती की है उसके उपर है तो अगर ये जांच की होती है वो जांच करवाएं ना वो मांग कर रहे हैं ना हां कह रहे हैं ना ना कह रहे हैं उन्हें लग रहा था कि एक लीगल धंकी देंगे और सारी बात खत्म हो जाएगी ऐसा हुआ नहीं अब ये क्रिमिनल कंप्लेंट भी है तो ये हम बीच में छोड़ने वाले नहीं है अंत तक इस लड़ाई को लेकर जाएंगे